तो हेलो दोस्तों, आप सबको स्वागत है मेरे चैनल फ्यूरियस आरसी में। मेरा नाम है राजीव यादव और आज इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कैसे आप 16 से अठारह हज़ार रुपये के बीच में एक अच्छा reliable 5 inch F P racing drone बना सकते हो, जो कि क्वालिटी वाइज काफ़ी अच्छा होगा और रिलायबल भी होगा। एक चीज़ मैं आपको पहले बता देता हूँ, जो लोग इस हॉबी में पहले से हैं वो जानते हैं कि यार एक analogue F P V racing drone बनाने के लिए 5 इंच का आपको कम से कम नहीं तो तीस हज़ार रुपये ढीले करने पड़ेंगे, और उसमें भी सिर्फ ड्रोन के प्राइस इंक्लूडेड है, इसमें किट का तो इंक्लूड ही नहीं किया मैंने, जो है एनालॉग एफ पी गॉगल्स हैं आपके, ट्रांसमीटर्स है, उसके प्राइस तो इंक्लूडेड ही नहीं है। तो ऐसे महंगाई के ज़माने में मैं लाया हूँ ये वीडियो ताकि आप लोग जान सको कैसे आप बजट में एक अच्छा F P racing drone बना सकते हो। तो इस वीडियो को एंड तक देखना। तो भाई सबसे पहला ऑप्शन आ जाता है हमारे फ्रेम्स। फ्रेम्स की अगर मैं बात करूँ तो आपके लिए बेस्ट ऑप्शन रहेंगे, आप मार्शन के कोई भी फ्रेम्स खरीद सकते हो। दो हज़ार रुपये के नीचे आपको बहुत सारे ऑप्शंस अवेलेबल हो जाएंगे। टू ट्वेंटी एम साइज़ के कोई भी आप फ्रेम खरीद लेना, ये काफ़ी अच्छी क्वालिटी के फ्रेम्स बनाते हैं। ये रेडी टू स्काई कंपनी का एक सब ब्रांड है जो कि फ्रेम्स बनाता है और भी काफ़ी सारी क्वालिटी, तो आप इसको प्रेफर कर सकते हो अगर आपके जो रिक्वायरमेंट्स है उसके हिसाब से आ रहा हो। नहीं तो आप क्यू ए वी का टू टेन फ्रेम भी खरीद सकते हो कार्बन फाइबर का। अगर मैं इसकी बात करूँ तो ये असेंबली में आपको काफ़ी आसानी होगी क्योंकि एक सिंगल पीस है बॉटम प्लेट इसकी, एंड प्लस इसका वेट भी काफ़ी कम है। इन ऑप्शंस में से आप कोई भी फ्रेम प्रेफर कर सकते हो। तो भाई लोग दूसरा ऑप्शन आ जाता है हमारी मोटर्स का, और मोटर्स पता है एक ऐसी फील्ड है जिसमें मैं आपको कभी नहीं कहूँगा यार खर्चा करने से थोड़ा पीछे हटो, क्योंकि मोटर्स ही डिसाइड करती हैं कि आपका ड्रोन कैसी परफॉर्मेंस देगा और कैसा आउटपुट करने वाला है वो। तो इसलिए मैं आपको मोटर्स के लिए प्रेफर करूँगा, आप डी वाई एस की तरफ से कोई भी मोटर्स खरीद सकते हो। उनकी सैमगुक सीरीज़ की मोटर्स आती है और सनफर मोटर्स आ सकती हैं, तो आप इनमें से कोई भी ऑप्शन प्रेफर कर सकते हो। हज़ार रुपये पर पीस की मोटर्स आपको मिलने वाली हैं। और अगर आपको एक फोर एस ड्रोन बनाना है तो आप चौबीस सौ से लेकर छब्बीस सौ के बीच में कोई भी के प्रेफर कर सकते हो। और अगर आपको एक सिक्स एस ड्रोन बनाना है तो आप सत्रह सौ या उन्नीस सौ के बीच में कोई भी के we prefer कर सकते हो। उसके रिक्वायरमेंट के हिसाब से आप इन मोटर्स को खरीद लेना। तो भाई तीसरे नंबर पे आता है हमारा Stack. Stack का मतलब होता है हमारा फ्लाइट कंट्रोलर और ई एस सी का जो कॉम्बो है उसको बोलते हैं हम Stack. तो आप कहीं से भी खरीद सकते हो, छः हज़ार रुपये के नीचे आपको आराम से यार अवेलेबल हो जाना चाहिए। जो बेस्ट ऑप्शन रहता है वो मुझे लगता है कि H G L R C जो है वो काफ़ी अच्छा इलेक्ट्रॉनिक कंपोनेंट्स बनाती है। तो उनकी तरफ से एक एच जी एल आर सी का स्पेक्टर एफ फोर सिक्सटी का Stack आता है, आप उसे खरीद सकते हो। उसमें आपको फिफ्टी एम्प्स के ई एस सी भी मिल जाएंगे, यानी आप काफ़ी मोटा करंट उसमें भेज सकते हो। या फिर आप जेप आर सी की तरफ से टैकर एक Stack आता है, टैकर एफ ट्वेंटी टू पता नहीं क्या, डी आर के स्टोर पे आपको अवेलेबल हो जाएगा, छः हज़ार रुपये कुछ तक का मिल जाना चाहिए। और जो H G L R C का Stack है उसका प्राइस डिपेंड करेगा, पता नहीं क्या डी आर के स्टोर पर तो साढ़े छः हज़ार का दिखा रहा है, लेकिन the F P project पे शायद अभी सेल चल रही है, इसलिए आपको पाँच हज़ार सात सौ के बीच में मिल जाएगा। तो आप कोई भी प्रेफर कर सकते हो। तो भाई लोग, आगे बढ़ने से पहले मैं स्टैक के बारे में एक और चीज़ कहना चाहता हूँ। मार्केट में एक ब्रह्मा एंड विष्णु करके एक स्टैक आया है, जो कि स्पेसिफिकेशंस की अगर मैं बात करूँ तो फीचर्स से भरा हुआ है। छः महीने की आपको वारंटी मिलती है और मैंने पूरा डेटा शीट पढ़ लिया और काफ़ी सारे अच्छे फीचर्स उसके अंदर लिखे हुए हैं। लेकिन मैंने आज तक कभी ख़रीदा नहीं है तो इसलिए मैं आप व्यूअर्स की हेल्प लेना चाहूँगा और ताकि जो दूसरे व्यूअर्स हैं उन्हें भी हेल्प मिल जाए कि उन्हें ख़रीदना चाहिए कि नहीं। अगर वो अच्छा है तो आप प्लीज़ एक बार कमेंट सेक्शन में जाके उसके बारे में कुछ ज़रूर लिख देना। तो भाई चौथे नंबर पे आ जाता है Vtx यानी वीडियो ट्रांसमीटर। पहले के टाइम पे मैं आपको बोलता था कि आप एच जी एल आर सी की तरफ से कोई भी ज़ेविस के आप Vtx खरीद सकते हो, आपको काफ़ी अच्छी रेंज मिल जाएगी। लेकिन यार वो थोड़े प्राइसी होते हैं और काफ़ी अब मिली वॉट भी कम देने लगे हैं। लेकिन एक ब्रांड है ए के के, इनके काफ़ी ज़्यादा Vtx पॉपुलर हो रहे हैं मार्केट में। और अगर मैं इनके ऑप्शंस बोलूँ तो पंद्रह सौ से लेकर आपको तीन हज़ार के बीच में 5inch drone के लिए काफ़ी अच्छे ऑप्शन मिल जाएंगे। मैंने इनके Vtx भी ख़रीदे हैं। एक तो आप यहाँ पे देख सकते हो चार सौ मिली वॉट का एक इनका नैनो Vtx है, और यहाँ पे एक ये Vtx है इनका आठ सौ मिली वॉट तक का, ये भी काफ़ी अच्छा ऑप्शन है। आपको बारह सौ मिली वॉट और सोलह सौ मिली वॉट के भी ऑप्शन मिल जाएंगे, वो भी सिर्फ तीन हज़ार रुपये के अंडर अंडर में। तो ये ज़रूर मिनिमम एक आठ सौ मिली वॉट का Vtx तो ज़रूर खरीदना अच्छी रेंज के लिए। तो भाई लोग पाँचवें नंबर पे आता है हमारा Fpv Camera. और अगर मैं हमारे Fpv Camera का बोलूँ, जो आपकी एनालॉग fpv की वीडियो क्वालिटी होगी वो डिपेंड करेगी इस कैमरा के ऊपर ही। तो इसके लिए तो बेस्ट ऑप्शन तो रहेगा ये फॉक्सीर का प्रेडटर नैनो फाइव कैमरा आता है एक, लेकिन ये थोड़ा आउट ऑफ बजट है तो मैं इसे गिन नहीं सकता। बेस्ट वीडियो क्वालिटी अभी तक की मुझे इसको लगी है। लेकिन अगर आपको ऑप्शन देखना ही तो आप रन कैम की तरफ से नैनो साइज़ का कोई भी कैमरा खरीद सकते हो, या फिर कैडेक्स का एक एंट लाइट कैमरा आता है, कैडेक्स का एंट कैमरा आता है, वो खरीद सकते हो। इनकी वीडियो भी ओके ओके है, तो इन दोनों में से आप कोई भी प्रेफर कर सकते हो। तो भाई लोग लास्ट ऑप्शन आता है हमारा receiver का, जिसके लिए आप भी जानते हो कि मैं सिर्फ एक ही क्वालिटी आपको प्रेफर करता हूँ। आप Elrs की तरफ से कोई भी receiver प्रेफर कर सकते हो, कोई भी receiver आप खरीद सकते हो, लेकिन इसके लिए आपको बेस्ट ऑप्शन मिलेंगे मार्केट में। एक एच जी एल आर सी का receiver आता है टू पॉइंट फोर गीगाहर्ट्ज़ का, बारह सौ रुपये तक का आपको पड़ेगा। और आपको हैप्पी मॉडल के भी आप कोई भी रिसीवर्स खरीद सकते हो Elrs के। अगर थोड़ा आपका बजट ज़्यादा है तो आप रेडियो मास्टर का भी खरीद सकते हो। क्वालिटी में इतना ज़्यादा डिफरेंस नहीं होने वाला, तो मेरी तरफ से तो H G L R C ही बेस्ट ऑप्शन है। अब मुझे पता है तुम लोग सोच रहे हो यार वीडियो खत्म होगी, बस पार्ट्स खत्म हो गए, अभी तो बहुत सारी चीज़ें रह रही हैं, प्रोपेलर्स हैं, बैटरीज हैं, एफ पी गॉगल्स हैं। लेकिन एक चीज़ बताऊँ, ये मैंने वीडियो बनाई थी बिल्ड प्लान्स के लिए, वो भी सिर्फ एक ड्रोन के लिए, जिसमें मैं ड्रोन की किट बता रहा था, गॉगल्स और वो सारी चीज़ें मैंने इंक्लूड नहीं करी थी। और प्रोपेलर्स को तो कौन ही गिनता है यार, तीन सौ चार सौ रुपये में आपको कोई भी अच्छी क्वालिटी के प्रोपेलर्स मिल जाएंगे। तो इस वीडियो को तो मैं यहीं पे एंड करता हूँ। Thank you very much for watching this video, और इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करना भाई।